हे गाइस, देखिए आज हम दो ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि Tata Group का है। मानो या ना मानो ऐसा फील हो रहा है जैसे कि मान लीजिए 2030 तक नींद में भी लोग जो है लखपति बन सकते हैं, मतलब लाखों कमा सकते हैं Market से। सही है, आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है, केवल दो ही शेयर के बारे में बताऊंगा, एक शेयर के नहीं, दो, दो स्टॉक्स के बारे में बताऊंगा। आपको बस चुपचाप उठा के रख लेना और सोचो 2030 तक मुझे लगता है इतना बड़ा मुनाफा दे देगा कि आपको फिर मुझे नहीं लगता कि फिर ऐसे स्टॉक्स दोबारा आपको हाथ में आ पाएंगे। देखिए लोग क्या सोचते हैं कि भाई मुझे पेनी स्टॉक्स चाहिए, है कि नहीं। बहुत सारे लोगों की इच्छा है कि छोटे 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 स्टॉक्स में पैसा लगाऊं, बड़ा मुनाफा कमाऊं। सही है, देखो भाई ये सही है, लेकिन यहाँ पर रिस्क भी बहुत होता है। उसके बाद multibagger स्टॉक्स होते हैं। लोग सोचते हैं भाई कोई मुझे multibagger स्टॉक्स मिल जाए उसके बाद तो मैं मालामाल हो जाऊंगा। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ ये दोनों स्टॉक्स को अगर प्लस भी कर देंगे ना तो इससे ज़्यादा पावरफुल है Tata Group का दो शेयर, जो आने वाले दिनों में आपका और देश का भी भविष्य बदल देगा। तो पहला स्टॉक यहाँ पर देख सकते हैं लगभग आज के डेट में 10% के आसपास यहाँ पर आपको जंप देखने को मिला है, लगभग 10% के आसपास भाई। और ये कोई छोटा मोटा परसेंटेज नहीं होता, लगभग वन मंथ में भी स्टॉक्स ने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दिया है। तो लगभग 49 मतलब 50% के आसपास, सोचो एक महीने के अंदर आपको 50% का रिटर्न, वो भी टाटा जैसे स्टॉक्स में। और उसके बाद सिक्स मंथ में भी काफ़ी अच्छा कंपनी ने प्रॉफिट दिया। अगर ये लंबे समय में अगर आप देखोगे तो कोई भी इंसान नहीं बोल सकता कि लंबे समय में इस कंपनी ने रिटर्न नहीं दिया। हम बोल सकते हैं कि एज ए, बोल सकते हैं कि multibagger से भी बहुत अच्छा ये कंपनी, क्योंकि देख सकते हैं लंबे समय में ये स्टॉक आपको केवल मुनाफा ही मुनाफा देता है। और देखिए गिरावट होता है, जैसे यहाँ पर जो गिरावट देखने को मिला, पहले भी गिरावट हुई है, ऐसी बात नहीं है, गिरावट होता है। देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर एक इंसान है तो उसका भी मान लीजिए भाई हेल्थ खराब होता है, तो अगर आपका हेल्थ खराब नहीं होता तो या तो एलियन हो या तो रोबोट हो भाई, सही है, क्योंकि हेल्थ खराब होता है। देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप मान लीजिए कि आपने कोई कार खरीदा तो जरूरी नहीं है भाई कोई भी कंपनी आपको इतना गारंटी नहीं दे सकती कि भाई आपको कार में कुछ नहीं होने वाला। मैं आपको बोलना चाहता हूँ पाँच सात दस साल के बाद आपको कुछ ना कुछ वहाँ पर आपको कुछ तो कुछ करवाना ही पड़ेगा, समझ रहे हो ना। उसीलिए यहाँ पर बीच बीच में आपको गिरावट भी देखने को मिलता है, गिरावट भी देखने को मिलता है, क्योंकि कंपनी कौन चलाती है भाई, कंपनी कौन चलाता है, इंसान ही चलाता है, सही है। तो जैसे इंसान होता है वैसे कंपनी भी होता है, क्योंकि याद रखो जो भी चीज़ चलती है आजकल वो सभी इंसानों के द्वारा बनाई गई है। और आजकल के डेट में मैं आपको बता दूं तो आजकल के डेट में लोगों ने यहाँ पर ज़्यादा डिलीवरी नहीं उठाया है, लगभग एट टू टेन परसेंट के आसपास है, नॉर्मल है, नॉर्मली है। मतलब यहाँ पर लोगों ने ज़्यादा माल जो उठाया है वो डे ट्रेडिंग में उठाया है, मतलब कि उन्होंने खरीदा और बेच दिया, इतना हम बोल सकते हैं, सही है। लेकिन फिर भी यहाँ पर बेचने वाले लोग नहीं है। देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, और ये सच भी है भाई, आजकल के डेट में लोग माल उठा के क्या करेंगे ना, आप खुद ही बताओ। मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब चिड़िया चुग जाती है आपका दाना तो आप क्या करोगे उसके बाद, है कि नहीं। अब तो कोई रास्ता ही नहीं है, आप जाओगे भाई चिड़िया के पीछे नहीं जाओगे ना, तो जो काम खत्म हो गया है उसको खत्म हो जाने दीजिए, लेकिन अगले बार से आपको चिड़िया का ध्यान रखना पड़ेगा कि दोबारा वो आपका दाना जो है चुपके ना भागे। और देखिए कंपनी में अगर कुछ भी होता है, कुछ भी होता है तो ये सबसे पहले किसको पता चलता है, सबसे पहले किसको पता चलता है, तो प्रमोटर को पता चलता है। अभी यहाँ पर अगर हम प्रमोटर्स की हलचल देखेंगे ना, तो पहले यहाँ पर देखिए ये क्वार्टर ऑन क्वार्टर आपको बताया जा रहा, सही है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर पहले 31% था, 34% हो गया, यहाँ पर भी 34 था, फिर देख लीजिए 35 हो गया, फिर देख लीजिए 37 हो गया। मतलब कंटिन्यू हर क्वार्टर में यहाँ पर क्या किया गया है, स्टेक बढ़ाया गया। आप खुद ही बताओ भाई क्यों बढ़ाया जा रहा है स्टेक को, क्यों बढ़ाया जा रहा है? क्योंकि भाई कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकती है, इस वजह से तो बढ़ाया जाएगा ना।
और प्रमोटर्स ने हर क्वार्टर रिजल्ट में खरीदा क्योंकि स्टॉक का प्राइस बहुत ही नीचे आ चुका था। अब देखो भाई, जिस तरीके से स्टॉक ने जंप मारा, मानो कि ऐसा स्टॉक मार्केट ऐसे नहीं चल रहा हो, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड में चल रहा, मतलब देख सकते हैं वर्टिकल चार्ट बनाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर देख लीजिए अच्छा खासा मुनाफा देखने को मिला। तो मैं बात करूँ यहाँ पर किसके बारे में, Tata chemical के बारे में। देखिए मैं आपको वार्निंग देना चाहूँगा और कुछ नहीं। देखो मैं आपको क्या कर सकता हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा मैं अपना फीलिंग बता सकता हूँ, मैं आपको रिकमेंड नहीं कर सकता कि भाई आपको खरीदना है बेचना है करके अपने हिसाब से। तो ये देखिए आराम से देखिए, मैं ज़्यादातर तभी वीडियो बनाता हूँ लोगों को कि जब स्टॉक का प्राइस गिर रहा होता। होता क्या है देखिए, रीज़न क्या होता है मैं आपको समझाऊंगा यहाँ पर। जब स्टॉक का प्राइस गिर रहा होता है ना, उसी टाइम मैं वीडियो बनाता हूँ। होता क्या है कि भाई और गिर जाता है थोड़ा बहुत, तो लोग क्या होता है कि भाई आपने बताया था, आपने बताया था, मैंने भाई अभी गिरते प्राइस में बताया। मैं सोचो गिरते मार्केट में शेयर को बताना कि भाई इसको बाय करो इसको सेल करो, बहुत ही मुश्किल होता है। कुछ ही लोग आपको दिखाई, दिखाई देंगे, चुनिंदे लोग ही, सही है। उसी तरीके से मैंने यहाँ पर लगभग कब बनाया था ये वीडियो देख सकते हैं, दिसंबर थर्टीन को मैंने वीडियो बनाया था और साफ साफ बोला था, यहाँ देख सकते हैं टाटा सीमित समय के लिए ही ये शेयर मिल रहा है पचास परसेंट डिस्काउंट के साथ, मौका चूक गया तो हाथ मलते रह जाओगे, सही है। बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर लिखा था। अगर आप देखोगे तो ये वीडियो को मैं प्ले करता हूँ आपके सामने, मैंने डेट दिखा दिया, दो मंथ हो ही चुके हैं। ये देखो आराम से
बहुत हमें डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल रहा है, सही है, डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल रहा है क्योंकि ये स्टॉक कम से कम तो देखिए सेवन टू एट हंड्रेड के आसपास जाने की कोशिश करेगा। और ये कौन सा स्टॉक है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये है Tata chemical. इसके बारे में तो आपको पता ही है, लेकिन देखिए ये स्टॉक और भी तेज़ी से भागने वाला है, सही है। अगर आपने खरीदा तो बेचने की कोशिश मत कीजिए। मैं आपको बस इतना ही बताना चाहता हूँ कि स्टॉक में देखिए गिरावट थोड़ा बहुत आपको यहाँ पर देख लीजिए, थोड़ा बहुत आपको जो है ऐसा लगेगा कि गिरावट देखने को मिलेगा, लेकिन मैं बोलूँगा ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर यहाँ पर कल को अगर मान लीजिए कि टू परसेंट का या चलिए फाइव परसेंट का भी अगर आपको गिरावट देखने को मिलेगा तो मैं आपको बोलूँगा देखिए पैनिक होने वाली कोई बात नहीं रहेगी, सही है, पैनिक होने वाली कोई बात नहीं रहेगी। बाय ऑन डिप करना है, खरीदना ही खरीदना है, बेचने वाली।
देखो यार इतना मतलब सोच लो, मतलब इतना शुद्ध हिंदी में इतने अच्छे विचार में मैंने आपको बताया। देखो मैं दूसरे वीडियो, दूसरे लोगों की तरह नहीं बताया। हाँ भाई ये देखो स्टॉक में भी ऊपर जा सकता है, मे भी नीचे जा सकता है, मे भी मे नॉट भी, भी लोगों को दलदल में मत फंसाओ यार, क्यों गलत करो जब तुम्हें पता ही नहीं है तो फिर क्यों दे रहे हो भाई, है कि नहीं। किसी के हाथ में बॉम्ब दे दिया, किसी के हाथ में बॉम्ब दे दिया और उसको पता ही नहीं है भाई इसको, इसको क्या होता है, क्या वो छेड़ने लगा तो फटेगा ही ना, मरेगा ही ना, मरेगा कि नहीं मरेगा भाई बताओ, क्यों दे रहे हो भाई जिनको जिस चीज़ के बारे में जानकारी नहीं है उस, उस, वो तुम उसको क्यों दे रहे हो। उसी तरीके से जब तुम्हें ये शेयर के बारे में पता नहीं है तो मे भी मे नॉट भी बोल के पब्लिक को क्यों फंसाने की कोशिश करो। मैंने कितना प्यार से बोला भाई देख लो सेवन टू एट हंड्रेड के आसपास तो ये स्टॉक जाने की कोशिश करेगा। गिरावट कल को आज के डेट में यहाँ देखने लगभग zero point five seven percent के आसपास गिरावट देखने को मिला। टू से फाइव परसेंट देखो मैंने लिखा भी है, दो से अगर पाँच परसेंट के आसपास भी गिरावट देखने को मिले तो ना बेचो भाई, बाय ऑन डिप, खरीदना ही खरीदना। कितना प्यार से मैंने बोला और आज के डेट में मेरा टारगेट अचीव हो चुका है। इसी की वजह से आज के डेट में देखोगे तो लोगों ने लगभग <coughs> एट परसेंट के आसपास ही माल उठाया, क्योंकि स्टॉक जो है अपने 52 वीक लाइफ टाइम हाई के आसपास पहुंचना स्टार्ट कर रहा है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं ये लोग जो है शॉर्ट टर्म में केवल प्रॉफिट बुकिंग करने की कोशिश करेंगे। जिस तरीके से मैंने आपको बताया 2030 तक ऐसे स्टॉक्स और भी आपको बेहतरीन रिटर्न निकाल के दे सकते हैं भाई, और भी आपको बेहतरीन रिटर्न निकाल के दे सकते हैं।
तो ऐसे स्टॉक को आप लंबे समय के लिए बिल्कुल रख सकते हो, जब भी गिरावट देखने को मिले आप आराम से उठा लो, सही है। दूसरा, दूसरा यहाँ पर देख सकते हैं राकेश झुनझुनवाला, यहाँ पर ये इन्होंने क्या किया कि ये उम्मीद कर रहे हैं, सही है, ये क्या उम्मीद कर रहे हैं कि निफ्टी जो है कम से कम हंड्रेड के के आसपास पहुंच जाएगा, मतलब एक लाख के आसपास पहुंच जाएगा 2030 तक। और भाई ये कोई बड़ी, ये कोई बड़ी बात तो है नहीं। देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ, राकेश झुनझुनवाला वो इंसान है जब निफ्टी लगभग 3000 के आसपास चलता था, सही है, लगभग 3000 के आसपास, तो राकेश झुनझुनवाला ने बोला था आने वाले दिनों में निफ्टी कम से कम तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ ट्वेंटी टू फोर्टी थाउजेंड के आसपास जाएगा ही जाएगा। और कहाँ जाएगा निफ्टी, सोच लो भाई कहाँ जाएगा, है कि नहीं है, और कहाँ जाएगा। और आज के डेट में भाई कम से कम तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ ट्वेंटी टू फोर्टी बोला, ट्वेंटी टू थर्टी बोला गया था, और आज के डेट में आप खुद ही देख सकते हो निफ्टी कहाँ पहुँच चुका है, पंद्रह के आसपास तो पहुंच ही चुका है थ्री से। और आज के डेट में फिर राकेश झुनझुनवाला यहाँ पर बोल रहे हैं कि लगभग सेंसेक्स, देखिए मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि राकेश झुनझुनवाला बोल रहा हूँ, देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, और राकेश झुनझुनवाला में और जितने भी इंडिया में इन्वेस्टमेंट करते हैं उन सब में बहुत बड़ा डिफरेंस है। राकेश झुनझुनवाला इंडिया का वॉरेन बफेट है, इनके अगेंस्ट जाना मतलब बहुत बड़ा नॉलेज होना चाहिए भाई आपके पास, सही है। मैं ये नहीं बोलना चाहूँ कि आपके पास ज़्यादा पैसा होना चाहिए, नहीं, नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि इन, इन्होंने जिस तरीके से पैसा कमाया है ना, फाइव थाउजेंड से लगभग नाइनटीन थाउजेंड करोड़, भाई इतना बड़ा अमाउंट तो मुझे काउंट करने में भी प्रॉब्लम हो जाएगा, सही है। तो यहाँ पर इन्होंने बताया है सेंसेक्स लगभग जाए, जाएगा एक लाख के आसपास 2030। और Tata motor as biggest player in EV, electric vehicle में ये बिगेस्ट प्लेयर बन सकता है इलेक्ट्रिक व्हीकल में। और आने वाले दिनों में मैं आपको बताना चाहता हूँ, फार्मा हो गया, केमिकल हो गया, या जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनियां ना, ये सब अपना काम धाम छोड़ के, अपना घर द्वार छोड़ के, मतलब इतना अच्छा करोड़ों अरबों खरबों का घर है भाई, सब छोड़ के आ रहे हैं केवल इलेक्ट्रिक व्हीकल में। कोई सोलर बना रहा है, कोई विंड बना रहा है, कोई मतलब क्या बना रहा है, ऑटो बना रहा है, कोई बाइक बना रहा है, मतलब सब अपनी दुनियादारी चेंज कर रहे हैं, समझ रहा हूँ। जिनको केक पसंद था वो छोड़ दिए, जिनको केक पसंद था वो समोसे के ऊपर जा रहे हैं। भाई क्यों जा रहे हो, ऐसा समझ में नहीं आ रहा। तुमको पसंद है केक तो वहाँ जाना, क्यों इनको प्रॉफिट चाहिए। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, बिजनेस वो नहीं होता कि मेरा फेवरेट है, बिजनेस वो होता है जो लोगों का फेवरेट है, समझ रहे हो ना। अगर मुझे केक पसंद है तो ज़रूरी नहीं है अगर मैं केक का बिजनेस स्टार्ट करूँगा तो बहुत ज़्यादा चलेगा। हो सकता है कि मैं किसी और चीज़ का, है कि नहीं भाई, किसी और चीज़ का बिजनेस स्टार्ट करूँ, जो लोगों को पसंद है वो काम करना चाहिए। और पूरी दुनिया अभी लगभग एक ही चीज़ में जुटी हुई है, वो है इलेक्ट्रिक व्हीकल। तो टाटा मोटर पर भी आप फोकस कर सकते हो। और ये खबर कब आई है, डेट देख सकते हैं भाई, देख सकते हैं, रिसेंट, रिसेंट मतलब अभी अभी बोल सकते हैं, ज़्यादा नहीं, कुछ टाइम ही हुआ। यहाँ पर देख सकते हैं। और राकेश झुनझुनवाला ने ये स्टेटमेंट दिया है, सही है। ये है टाटा मोटर, तो आप देख सकते हो टाटा मोटर मुझे अभी भी याद है जब लगभग 72 के, आ, जब 72 रुपीज़ के आसपास जब इसका प्राइस चल रहा था तो ही मैंने आपको बोला था खरीदने के लिए। और जब लगभग 90 पे गया था तो भी बोला था, 110 पे गया था तो भी बोला था। देखिए मेरा काम था बताना आपको, सही है, आपका रूट बनाना था, फ्रूट अब आपको बनाना पड़ेगा। बस मैं आपको रूट बता सकता हूँ कि कैसे कहाँ आपको लेके जाना है। और आने वाले दिनों में तो डेट फ्री होने वाला है। देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, Tata Group रिलायंस को टक्कर देगा, अमेजॉन को टक्कर देगा। अगर आपसे कोई पूछेगा कि टाटा, देखो आपसे अगर मैं पूछूँ कि इंडिया में सबसे बड़ा रिचेस्ट पर्सन कौन है, टाटा है या अंबानी है, तो सभी लोग बोलेंगे अंबानी है। लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये आंसर गलत है, सही है। ये केवल पेपर पे ही लिखा गया है, ये केवल पेपर पे ही सच है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ पूरी दुनिया के लिए टाटा सबसे बड़ी कंपनी है, रिलायंस से कई गुना ज़्यादा बनी है। अगर आपको, अगर टाटा ने एक बार ठान लिया ना, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ पूरी मतलब कुछ भी कर सकता है भाई, बड़ी कंपनी भी बन सकती है। तो टाटा मोटर के ऊपर फोकस कर सकते हैं। अब मेरा काम तो है भाई आपको पहले बताना, 2030 के आसपास फिर मैं वीडियो बनाऊंगा, बताऊंगा, देखो मैंने पहले बोला था और ये स्टॉक आपको अच्छा खासा मुनाफा दे रहा है, तो ऐसा ना हो कि मौका निकल जाए। सही है, बाकी आपकी मर्जी भाई, देखो आप अपने हिसाब से देख लो क्या सही है क्या गलत है। देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ब्लाइंडली किसी को बिलीव नहीं करना चाहिए। हालांकि मुझे भी आप ब्लाइंडली बिलीव मत करो, नहीं तो भाई कल को ब्लेम करोगे कि भाई आपके वजह से, आपके वजह से, आपके वजह से। भाई कभी तो अपने वजह से भी कुछ कर लिया करो, है कि नहीं है, कभी तो अपने वजह से कुछ कर लिया करो। तो इसलिए एक बार आंख खोल के देख लेना सही होगा भाई, क्या सही है और क्या गलत है करके, तो आपके लिए भी सही होगा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हैं तो एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं number one stock brokerage house आपको बताया जा रहा है, नंबर वन। मतलब देखिए मैं आपको बताता हूँ, डीमेट अकाउंट ओपन करना है ना तो सेफ सिक्योर जगह पर खोला कीजिए। जैसे कि बहुत ज़्यादा डीमेट अकाउंट जैसे कार्वी ब्रोकरेज वगैरह क्या करते हैं, आपका पैसा लेके भाग जाते हैं रातों रात। सही है, सुबह होता है तो बस सुबह होता है खुशी से उठते हो, लेकिन उसके बाद रोना स्टार्ट कर देते हो। भाई कितने दिन तक रोओगे पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि आपका कोई पैसा लेके भाग जाएगा, मेहनत का कमाई, तो डर तो लगेगा ही ना। तो इस वजह से एंजल जीरोधा जैसे मैं डीमेट अकाउंट ओपन करूँ, ये दोनों बहुत ही बेस्ट है भाई। मैं आपको बताना चाहता हूँ, जितना आपका पैसा बैंक में सेव है उतना ज़्यादा पैसा यहाँ पर आपका सेव है। यहाँ पर लोग लाखों करोड़ों में काम करते हैं, कोई टेंशन नहीं है। और यहाँ पर हर चीज़ खरीद सकते हो, जैसे एनएससी में माल खरीद सकते हैं, बीएससी में म्यूचुअल फंड भी खरीद सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ चार्जेस कैसे लगता है। डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपको लगता है, वो भी इंट्राडे ट्रेड में जो हर जगह लगता है। और एक ग्रुप में भी आपको ऐड किया जाता है, बताया जाता है क्या खरीदना है, नहीं खरीदना है, बेचना है, नहीं बेचना है, intraday future option short term, ये सब आपको बताया जाता है ग्रुप में। सही है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, वहाँ से जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं भाई। डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दिया गया है।